एलो फ्रेंड्स मैं हूं सुझाता चोहान और आप सभी का अपनी ओनलाइन चींग क्लासेज में एक पास फिर स्वागत करती हूं आज मैं आप सभी को प्रोनाउंस कराऊंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रोनाउं क्या होते हैं सबसे पहले वो समझते हैं जो शब्द नाउं के जगा यूज किया जाते हैं वो प्रोनाउं कहलाते हैं प्रोनाउंस आर तरिके के होते हैं इनमें आते हैं पर्सनल प्रोनाउंस इसके बाद आते हैं इसके बाद आता है इन्टेरोगेटिव प्रोनाउंस प्रोनाउंस जिन्सके द्वारा आप क्वेशन्स पूछते हैं इसके बाद आता है रिफ्लेक्सि प्रोनाउंस जो दबाव डालने के लिए प्रभाव डालने के लिए यूज किया जाते हैं himself called me उसने मुझे खुद ही बुलाया था himself, himself उस पे जो डालने के लिए कि उसने खुद ही बुलाया था तो इस तरह के जो emphasis डालते हैं वो emphasizing pronouns के अंतरकत आते हैं इसके बाद आता है possessive pronouns possessive जैसे कि word से ही show करता है possession show करने के लिए वो pronouns possessive कहलाते हैं जैसे this suit is his ये उसका suit है these pens are mine ये pen मेरे हैं next आता है indefinite pronouns pronouns that stand for some noun understood or implied for example all words satisfied the words none, all, some, both, many, few, eat, either, neither, anyone, everyone, someone, everybody, nobody are usually used as indefinite pronouns ये सभी indefinite pronouns के अंतरकत आते हैं इसके बाद आते है relative pronouns relative pronouns जो relations को show करते हैं relate करते हैं जैसे pronouns that relate a noun to a group of words that follow for example the medicine which the doctor had suggested proved effective अब करते हैं personal pronouns की बाद personal pronouns ती इंतरा के होते हैं first person pronoun, second person pronoun, and third person pronoun और first person के अंतरकत आते हैं I, me, my, we, our, us second person pronoun के अंतरकत आते हैं you, your, your and third के आते हैं he, she, it, his, him, her they, them, their तो आज बस इतना ही next video में आप से जल्थी मिलूंगी तब तक के लिए आप सभी कैते नेवाद आते हैं